प्रकृति के अनमोल नेमत सफ़ेद बुरांस जोशीमठ मध्य हिमालयी क्षेत्रों में अमूमन लाल बुरांस की लालिमा और अद्भुत छटा बसंत की शुरुआत में देखने को मिलती है। लेकिन इन सबसे अलग और अद्भुत है सफ़ेद बुरांस का पहाड़ी जीवन के सामान्य वातावरण में खिलना। सामान्य तौर पर राज्य वृक्ष पर खिलने वाला बुरांस लाल बुरांस का पुष्प 1500 से 2500 मीटर के मध्य खिलता है। उससे ऊपर खिलने वाला बुरांस के सामान प्रजाति वाले पुष्प में सफ़ेदी और गुलाबीपन होता है, जिसे जहरीला माना जाता है। लेकिन सफ़ेद बुरांस का सामान्य ऊंचाई पर खिलना अद्भुत तो है, शोध का विषय भी है, ये कुदरत का करिश्मा ही है। उच्च हिमालयी क्षेत्रों में उगने वाला सफ़ेद बुरांस का फूल जोशीमठ ब्लॉक में समुद्र तल से 1800 मीटर की ऊंचाई पर स्थित सेलंग गाँव में खिल रहा है। लोग हैरत में आखिर ये सफ़ेद बुरांस इतनी कम ऊंचाई पर कैसे खिल रहा है, जबकि इस पर ऊंचाई पर राज्य वृक्ष लाल बुरांस का फूल ही खिलता है। इन दिनों भी इस पेड़ के आसपास का पूरा क्षेत्र लाल बुरांस की लालिमा बिखेर रहा है। विदित हो कि सफ़ेद बुरांस समुद्र तल से 2900 मीटर से 3500 मीटर की ऊंचाई तक खिलता है, लेकिन सेलंग का ये सफ़ेद बुरांस पिछले कई सालों से उत्सुकता जगाता आ रहा। देश में इतनी कम ऊंचाई पर सफ़ेद बुरांस कहीं भी नहीं खिलता। ये ऊंचाई सिर्फ लाल बुरांस के लिए मुफीद है। सेलंग निवासी कल्पेश्वर भंडारी बताते हैं, पहाड़ के भूगोल से परिचित हर व्यक्ति इस बुरांस को देखकर आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रहता। लिहाजा इस दुर्लभ पेड़ को संरक्षित किए जाने की जरूरत है। वन विभाग को इस दिशा में पहल करनी चाहिए। वनस्पति शास्त्री और राजकीय महाविद्यालय जोशीमठ वनस्पति विज्ञान विभाग के प्रोफेसर सुमन राणा कहते हैं, कभी कभी किन्हीं कारणों से सफ़ेद बुरांस का बीज निचले स्थानों पर पहुँच जाता है। वर्ष में एक डेढ़ माह खिला रहता है सफ़ेद बुरांस। ये सफ़ेद बुरांस रोडोडेंड्रॉन कैम्पेनुलेटम प्रजाति का है। स्थानीय भाषा में सफ़ेद को लोग चिमुल, रातपा जैसे नामों से जानते हैं। छह माह बर्फ की चादर ओढ़े रहने पर मार्च आखिर से जब बर्फ पिघलनी शुरू होती है, तब सफ़ेद बुरांस के तने बाहर निकलते हैं और इन पर फूल खिलने लगते हैं। बिष्ट दावा करते हैं कि देश में ऐसा पेड़ कहीं नहीं है, इसलिए वन विभाग इसको संरक्षित करने का कार्य करेगा।
जो हमारे बुरांस है रोडोडेंड्रोन उसको बोलते हैं तो इसका ऐसा नहीं है कि ये केवल लाल कलर का ही होगा या रेड कलर ही इसका होता है। हाँ एल्टीट्यूड का ज़रूर होता है कि अगर आप हायर एल्टीट्यूड में जाएँगे तो वहाँ आपको वाइट ज़्यादा मिलेगा। लेकिन इसकी अलग अलग स्पीसीज है ये लाल के साथ साथ जो है सफ़ेद भी होता है। बहुत मतलब इसमें न तो क्लाइमेट चेंज का कुछ है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है उस वजह से सफ़ेद हो रहा है। ये कहीं से इसका बीज आ गया हायर एल्टीट्यूड से आ गया होगा तो वो जो है वाइट कलर का है।
KhabarBharatvarsh के लिए पौड़ी उत्तराखंड से वीरेंद्र रावत की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।